साइन्स की क्लास्रूम में पैन स्टेंड भी कुछ अनोखा ही होना चाहिए हाई मैं हूं गौरव और आज हम इस वर्टेकल पैन स्टेंड को खुद बनाएंगे और फिर ये समझेंगे कि ये पैन हवा में सिधा कैसे खड़ा रह पारा है इसके लिए हमें एक साइकल स्पोग यानि साइकल की ताड़ी, एक पैन, दो रिंग मैगनेट्स, एक सीडी और थोड़ी सी टेप चाहिएगी सबसे पहले साइकल स्पोग के इस सिरे से दो उंगलियों जितनी जगह छोड़ कर हम उसे मोड़ देने इससे हमें ये कुछ इस तरह का V-shape मिल जाएगा, जिस पर हम अपनी ये मैगनेट आसानी से रख सकते हैं तो हमारा मैगनेट को रखने का स्ट्रक्चर तो तयार है अब इस बाकी के तार को मोड़ कर हमें एक ऐसा स्टैंड बनाना है जिस पर ये खड़ा हो सके और उसके लिए हम इस तार को यहां से नीचे की तरफ मोड़ देंगे जिससे हमें ये साथ जैसी दिखने वाली एक शेप मिल जाएगी अब इस बड़े वाली साइड पर हम अपने पेंच इतनी लंबाई मार्क कर लेंगे और उससे आधा सेंटीमेटर और एक्स्टा छोड़कर एक और मोड लगा देंगे और ये दूसरा मोड लगाते समय बस ये ध्यान रखें कि ये वाला मोड पहले वाले मोड से उल्टी दिखने हो और ऐसा करने पर हमें ये जैसी एक शेप मिल जाएगी इस हिस्से को बीच से मोड देंगे और हमारा पैन स्टेंट तयार हो जाएगा अब बस इसे सीडी पर रखकर टेप की सहायता से चिपका देते हैं और हमारा पैन स्टेंट तयार है इस दूसरी मैगनेट को अब हम इस पैन में फिक्स कर देते हैं और अगर यह चुम्बक पे डिली है, तो पेन पे हम कागस का एक छोटा सा टुपड़ा लपेट देंगे, और अब मैगनेट को डालेंगे, तो यह इस पे एक जगए फिक्स हो जाएगी, और यह बाकी का जो कागस है, यह हम हटा लेंगे, अब आखरी में बस हमें यह चेक करन पेलट देंगे, और अब देखी, अब यह पेन इस पे चिपक पा रहा है, और अब हमारा पेन स्टेंट तयार है, इसको हम पेन को नीचे रख सकते हैं, और गुमा भी सकते हैं, यह पेन इसी लिए खड़ा रह पा रहा है कि यह जो दोनों मैगनेट्स हैं, यह अट्रेक्श सिरा है, यह साउथ पोल होगा, और अगर दोनों मैगनेट्स के सेम पोल एक दूसरे की तरफ हो पाएं, तो यह पेन खड़ा नहीं रह पाएगा, तो हम यह करके भी देख सकते हैं, इस उपर वाली मैगनेट्स को अगर मैं पलट के रख दूँ, तो अब यह पेन इस पे इसलिए घूमबा रहा है, क्योंकि यह जो पेन है, इसकी टिप और यह जो सीडी का चिकना सर्फेस है, इन दोनों की बिच फ्रिक्शन बहुत ही कम है, इसलिए एक बार घूमाने पर यह पेन काफी देर तक घूमता ही रहता है, अगर पेन अपनी जगह पर खड़ा नहीं हो कर सकते हैं, ताकि यह दूरी कम हो जाए, हम यह भी कर सकते हैं कि उपर एक से जादा मैगनेट रख दें, ताकि दोनों के बीच का अट्रैक्शन फोर्स है, वो बढ़ जाए और यह पेन अपनी जगह पर खड़ा है, एक इंट्रेस्टिंग सवाल यह भी है कि यह जो स्टें पर क्योंकि यह पेन हवा में नहीं है और नीचे अपनी टिप पे खड़ा हुआ है, इसका मतलब है कि यह जो फोर्स है, यह इसके वजन से कम है, लेकिन कितना है उसको जानने के लिए हम यह एक्टिविटी कर सकते हैं, इसे हम ट्रस्ट फॉल कहते हैं, इसको करने के लिए ह सीधा पीछे की तरफ गिरना है, यह ट्रस्ट करते हुए कि पीछे वाला उसको कैच कर लेगा, तो ट्रस्ट फॉल से यह तो पता चलता ही है कि कौन किस पे ट्रस्ट करता है, और करने से धेरे-धेरे ट्रस्ट बढ़ता भी है, लेकिन साथ-साथ हमारे यह जो पेन तो बहुत सारा फोर्स लगाना पड़ेगा, इसी तरह से हमारे पेन स्टैंड में भी, जब यह पेन सीधा खड़ा हुआ है, तो यह उपर स्टैंड वाली जो मैगनेट है, इसको फोर्स लगाने की जरूरत नहीं है, पर जैसे ही पेन थोड़ा सा टेड़ा होगा, तो इस उ बहुत ही कम फोर्स इस मैगनेट को लगाना पड़ेगा, और अगर यह पेन बहुत जादा टेड़ा हो गया, उस केस में यह इसको वापस नहीं ला पाएगी और यह पेन गिर जाएगा, आप इस MDF शीट से भी यह पेन स्टैंड बना सकते हैं, इसके पार्ट्स को बाहर नि तो इस तरह के नॉर्मल पैन स्टैंड को बाहर भेगिए और अपने खुद के बनाए हुए इस मैजिकल पैन स्टैंड को अंदर लाइए, थैंक यू अनदे बना पैन स्टैंड को अंदरे जाएगे बना स्टैंड पैन जा लाएगा लाइए, थैंक उएपन देली तो शीट खिए जाहर को अंदरें